नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शाम्बी सिंग और आप देख रहे हैं हमारा चैनल जैसल मेर की गलियां तो तकनीक का जमाना है और तकनीक हर रोज बदल रही है तो आज मैं आपको ऐसी ही एक तकनीक के बारे में बताने जा रहा हूं कि आने वाले समय में आपको बहुत फाइद या एकसिज करते हैं या कोई हम यूट्यूब के माध्यम से या माध्यमों से हम कोई वीडियो या फिल्म देखते हैं या डाउनलोड करते हैं तो चिंता रहती हमें डेटा की और फाइब जी में डेटा ऐसे सेकंड नो मिंटों मों उड़ जाता है कि हमको वापस से आप घरों के अंदर टीबी में डीटीएच के माध्यम से देखते थे और अब उसी प्रकार से आप बिना किसी इंटर्नेट के बिना किसी केविल के सीधे मोबाइल में किसी भी फाइल को एक्सेस कर सकेंगे डारेक्ट टू मोबाइल इसका नाम है डीटु एम तो डीटी बात ये है कि D2M भारती तक्निक होगी कानपूर IIT ने एक प्रस्ताव सरकार को दिया है कि हाँ हम D2M के माध्यम से जो भारत में 70 करोड मोबाइल है उन तक हमारी सीधे एकसिस हो सकती है यानि सीधे हम पहुंच सकते हैं मैं आपको बताता हूं कि मोबाइल पर हम सीधे कैसे पहुंच पाएंगे उसमें कुछ खामिया है मतलब अभी तक तक्निक तो है लेकिन थोड़ी जटे ले थोड़ी मुश्किल है इसको आसान बनाना अब IIT कानपूर का काम ह जिसने प्रस्ताव दिया है कि किस प्रकार से हम सीधे मोबाइल तक पहुंच सकते हैं देखिए जो डिटी एच है उसके माध्यम से हमारे घरों तक फिल्में पहुंचती है पहले हम केवल के माध्यम से देखते थे उससे पहले एंटीना के माध्यम से देखते थे दूर दरस सकते थे अब क्योंकि उसका एक प्रॉब्लम यह है कि अभी हम सेटलाइट से सीधे संपर्क्तों कर सकते हैं लेकिन उसके लिए सेटलाइट सेटलाइट कैसे पहुंच पाए और बिना किसी एंटीना के इसी पर काम चलना है तो देखिए अभी हम जैसे मोबाइल होते हैं कुछ हमारे कुछ फॉन होते हैं सेटलाइट तो कहीं से भी हम बात कर सकते हैं पूरी दुनिया में सेटलाइट फॉन काम करते हैं उनको किसी भी प्रकार का कोई टावर की जुरूत नहीं पढ़ती है इन सीधे हम सेटलाइट से जुड़े रहते हैं अब यही काम आम आदमियों के लिए देखिए धर्ती पर एक हमारा करके एक नई टक्निक लारा है जिसका नाम है डी ट्यूम और उसका काम यह होगा कि अभी तक जो एक पर्टीकुलर दिशा में सिंगनल भेजे जाते थे जो छत्री के माध्यम से पकड़ करके हम अपने टीवी पर देखते थे अब वो सभी दिशाओं में सिंगनल भेजे जा सबसे खुशी की बात ही कि भारती तक्निक होगी तो जहां तक अभी हम इंटर्नेट की बात करें तो दुनिया में इंटर्नेट के बिना अभी कोई कारइघ नहीं होता है और ऑने लोगों तक मतलब आज समय में एक जरूरत बन चुका है और आने वाले समय में अगर D2M आ गया एक-दो साल तीन साल के अंदर तो इंटर्णेट पर जो अभी traffic है काफी कम हो सकता है क्योंकि internet सारा जो traffic आता है वह सारा ज़ादतर वीडियो देखने वालों का होता है और अगर वीडियो देखने वाले डीटू एम पर चले गए तो इंटरनेट में बहुत सारा डेटा मतलब कम हो जाएगा और हम आराम से फिर जैसे कि अभी फोर जी चलता उसके माध्यम से भी हम आराम से हम डेटा कंज्यूम कर पाएंगे तो दोस्तों आने ब उर्पियों ना हो जितना हम तकनीक में जाते जाएंगे जैसे कि सोचल मीडिया के माध्यम से आज कल कई तरह कैसे वीडियो भी आने लगे हैं कि जो शायद हमारे देश के लिए हमारे समाज के लिए नुकसान होते हैं तो तकनीक आती है नहीं इसका मकसद यह होता है कि इंटरनेट के अब सीधे आप अपने मोबाइल पर देख पाएंगे और रिचार्ज वाला जो प्रॉबलम है जो इंटरनेट खतम हो जाता है डेटा का प्रॉबलम है वो दीरे दीरे समाप्त हो जाएगा आप सोच रहेंगो क्या यह फ्री होगा मुझे लगता है कि शुरू रुपया पंद्रह बीस रुपया भी देंगे तो बीस पच्चीस अरब रुपय साला ना सकते हैं यानि तो उसका फीस बहुत कम होगा अभी इंटरनेट का हमें को 300-400 रुपया 500 रुपया खर्च करना पड़ता है उसके मुकाबले डीटू एम बहुत सस्ता होगा तो सब ल आई तकनीक चितनी भी आएंगी हम आपको जानकारी देते रहेंगे तो आज मैंने आपको डीटी एम के बारे में बताया क्योंकि जो आयाइटी कानपुर ने सरकार को प्रस्ताव दिया हो सकता इस पे अब काम शुरू होने बाला है और दो तीन सालों के अंदर डीटू एम हमारे हिंदुस्तान की इजाद होगी भारती वेग्यानिकों की इजाद पूरे दुनिया में चाने वाली है ये बड़ी खुशी की बात हमारे लिए और चलते चलते मैं आपको चंद्रियान के बारे में बता दूँ चंद्रियान पहुंच चुका है अपनी कच्छा में चांद की कच्छा में चक्कर लगा रहा है और अब ये चांद की कच्छा दीरे दीरे इसकी कम की जाएगी और जैसे ही ये 100 किलोमिटर चांद के नजदीक पहुंचेगा फिर इसको 23 अगस्त को शाम साड़े पांच बजी के आसपास इसको लेंड किया जाएगा और लेंड क का यूग हमारे जो मेहनत कर रहें नहीं नहीं तकनी भारत को आगे ले जाने के लिए उनका यूग रहेगा ऐसी में उम्मीद करता हूं तो आप भी कोशिस करिए हिंदुस्तान को आगे बढ़ाने में सहयोग करिए और बस खुश रहिए किसी तरह से कोई दुश्मन के दखिलने की कोशिस करेंगे उनसे खुश रहिए नमस्कार